नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में समुद्र द्वारा, समुद्रगुप्त द्वारा किए गए युद्ध तथा उसकी विजयों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो यदि आपने YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकें। तो समुद्रगुप्त के बारे में हमने काफ़ी कुछ पहले भी पढ़ा है, गुप्त साम्राज्य के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा है, तो आप प्ले लिस्ट में जाके और गुप्त काल के बारे में इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। ठीक है, तो देखिएगा, पढ़ते हैं समुद्रगुप्त द्वारा किए गए युद्ध तथा उसकी विजय। राजधानी में अपनी स्थिति सुदृढ़ कर लेने के बाद समुद्रगुप्त ने अपना अभियान प्रारंभ किया। वह एक महान विजेता था जिसकी दिग्विजय का उद्देश्य प्रयाग प्रशस्ति के शब्दों में संपूर्ण पृथ्वी को जीतना अर्थात धरणिबंध था। ठीक है, प्रयाग प्रशस्ति उसकी विजयों का पूरा पूरा विवरण हमारे समक्ष उपस्थित करती है, जिसे हम निम्नलिखित शीर्षकों के द्वारा देख सकते हैं। ठीक है, आर्यावर्त का प्रथम युद्ध। अपने दिग्विजय की प्रक्रिया में समुद्रगुप्त ने सर्वप्रथम उत्तर भारत में एक छोटा सा युद्ध किया, जिसमें उसने तीन शक्तियों को पराजित किया। इसका उल्लेख प्रशस्ति की तेरहवीं चौदहवीं पंक्तियों में मिलता है। इन पंक्तियों के नाम इस प्रकार दिए गए हैं। अच्युत, यह संभवतः नागवंशी राजा था जो अहिच्छत्र में शासन करता था। इस स्थान की पहचान बरेली, जो उत्तर प्रदेश में में स्थित रामनगर नामक स्थान से की जाती है, जहां से अच्युत नामांकित कुछ सिक्के प्राप्त हुए हैं। नागसेन, यह एक नागवंशीय राजा था जो पद्मावती ग्वालियर जिले में स्थित पदम पदपवैया में शासन करता था। कोतकुलज, यह बताया गया है कि जिस समय समुद्रगुप्त पाटलिपुत्र में खुशियां मना रहा था, उसकी सेना ने उसे बंदी बना लिया। दिल्ली तथा पूर्वी पंजाब से कोत नामधारी सिक्के मिलते हैं। यह स्पष्ट नहीं है कि समुद्रगुप्त ने इन तीनों राजाओं को एक ही युद्ध में परास्त किया था अथवा अलग-अलग युद्धों में। के.पी.जायसवाल का विचार है कि इन तीनों राजाओं ने एक सम्मिलित संघ बना लिया था और समुद्रगुप्त ने इस संघ को कौशाम्बी में पराजित किया था, किंतु इस प्रकार की मान्यता के लिए कोई प्रमाण नहीं मिलता है। इस युद्ध को आर्यावर्त का प्रथम युद्ध कहा जाता है। मनुस्मृति में पूर्वी समुद्र से लेकर पश्चिमी समुद्र तक और विंध्याचल तथा हिमालय पर्वतों के बीच स्थित भाग को आर्यावर्त की संज्ञा प्रदान की गई है।
दक्षिणापथ का युद्ध। दक्षिणापथ से तात्पर्य उत्तर में विंध्य पर्वत से लेकर दक्षिण में कृष्णा तथा तुंगभद्रा नदियों के बीच के प्रदेश से है। सुदूर दक्षिण के तमिल राज्य इसकी परिधि से बाहर थे। महाभारत में विदर्भ तथा कौशल के दक्षिण में स्थित प्रदेश को दक्षिणापथ की संज्ञा प्रदान की गई है। गंगा घाटी के मैदानों तथा दोआब के प्रदेश की विजय के बाद समुद्रगुप्त दक्षिणी भारत की विजय के लिए निकल पड़ा। इन राज्यों को पहले तो समुद्रगुप्त ने जीता, किंतु फिर कृपा करके उन्हें स्वतंत्र कर दिया। उसकी इस नीति को हम धर्म विजयी राजा की नीति कह सकते हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि समुद्रगुप्त उनसे भेंट, उपहार आदि प्राप्त करके ही संतुष्ट हो गया था। दक्षिणापथ के राज्य देखिए कौन कौन से थे। कौशल का राजा महेंद्र, महाकातार का राजा व्याघ्रराज, कोराल का राजा मंटराज, पिष्टपुर का राजा महेंद्रगिरी, कोटूर का राजा स्वामी दत्त, एरंडपल का राजा दमन, काची का राजा विष्णुगोप, अवमुक्त का राजा नीलराज, वेंगी का राजा हस्तिवर्मा, पालक का राजा उग्रसेन, देवराष्ट्र का राजा कुबेर और कुशस्थलपुर का राजा धनंजय। ठीक है, अतः हम कह सकते हैं कि समुद्रगुप्त तो दक्षिणी भारत के अभियान में बहुत अधिक धन उपहार अथवा लूट में प्राप्त अथवा लूट में काफी कुछ प्राप्त हुआ होगा। ठीक है, आर्यावर्त का द्वितीय युद्ध। दक्षिणापथ के अभियान से निवृत्त होने के बाद समुद्रगुप्त ने उत्तर भारत में पुनः एक युद्ध किया, जिसे आर्यावर्त का द्वितीय युद्ध कहा गया। ऐसा प्रतीत होता है कि प्रथम युद्ध में उसने उत्तर भारत के राजाओं को केवल परास्त ही किया था, उनका उन्मूलन नहीं किया। राजधानी में उनकी अनुपस्थिति का लाभ उठाकर उत्तर के शासकों ने पुनः स्वतंत्र होने की चेष्टा की। अतः दक्षिण की विजय से वापस लौटते लौटने के बाद समुद्रगुप्त ने उन्हें पूर्णतया उखाड़ फेंका। इस नीति को प्रशस्ति में प्रसभोद्धारण कहा गया है। यह दक्षिण में अपनाई गई ग्रहण मोक्षानुग्रह की नीति के प्रतिकूल थी। समुद्रगुप्त ने उत्तर भारत के राज्यों का विनाश कर उनके राज्यों को अपने साम्राज्य में मिला लिया। प्रयाग प्रशस्ति की 21वीं पंक्ति में आर्यावर्त के नौ राजाओं का उल्लेख हुआ है और ये नौ राजा इस प्रकार से हैं: रुद्रदेव, गणपता गणपति नाग, नंदी, चंद्रवर्मा, अच्युत, बलवर्मा, नागसेन, मत्तिल और नागदत्त। ठीक है, आर्यावर्त के द्वितीय युद्ध के परिणामस्वरूप समुद्रगुप्त ने समस्त उत्तर प्रदेश तथा मध्य प्रदेश के एक भाग पर अपना अधिकार सुदृढ़ कर लिया था। आठविक राज्यों की विजय। प्रयाग प्रशस्ति की 21वीं पंक्ति में ही आठविक राज्यों की भी चर्चा हुई है।
इनके विषय में यह बताया गया है कि समुद्रगुप्त ने सभी आठवीं राज्यों को अपना सेवक बना लिया। फ्लीट के मतानुसार उत्तर प्रदेश के गाजीपुर ज़िले से लेकर मध्य प्रदेश के जबलपुर ज़िले तक के वन प्रदेश में ये सभी राज्य फैले हुए थे। उत्तर तथा दक्षिण भारत के बीच के आवागमन को सुरक्षित कर रखने के लिए उन्हें नियंत्रण में रखना आवश्यक था। लगता है कि जब समुद्रगुप्त दक्षिणी अभियान पर जा रहा था, इन राज्यों ने उनके, उसके मार्ग में अवरोध उत्पन्न किया। अतः उसने उन्हें जीतकर पूर्णतया अपने नियंत्रण में कर लिया था। प्रत्यंत अर्थात सीमावर्ती राज्यों की विजय। प्रशस्ति की बाईस बाईसवीं पंक्ति में प्रत्यंत राज्यों की एक लंबी सूची मिलती है, ठीक है, जो समुद्रगुप्त की पूर्वी, उत्तर पूर्वी तथा पश्चिमी सीमाओं पर स्थित थे। इनके विषय में यह कहा गया है कि समुद्रगुप्त को सभी प्रकार के करों को देते, ये राज्य हैं वो समुद्रगुप्त को सभी प्रकार को के कर देते थे, उसकी आज्ञाओं का पालन करते थे तथा उसे प्रणाम करने के लिए उपस्थित होते थे। इन बातों से प्रतीत होता है कि समुद्रगुप्त के पराक्रम से भयभीत होकर इन राज्यों ने उसकी दीनता स्वीकार कर ली थी। उत्तरी तथा उत्तरी पूर्वी सीमा पर स्थित राज्यों की संख्या पाँच है और वे सभी राजतंत्र हैं। देखिएगा वो पाँच राज्य कौन कौन से हैं? समतट, डवाक, कामरूप, कीर्तिपुर और नेपाल। ठीक है, इनमें समतट से तात्पर्य पूर्वी बंगाल के समुद्र समुद्र तटवर्ती प्रदेश से है। डवाक की पहचान असम से असम से नौगांव जिले में स्थित डबोक नामक स्थान से की जाती है और कामरूप आधुनिक असम का केंद्रीय भाग था। कीर्तिपुर की पहचान जालंधर स्थित करतारपुर से की जाती है। एक मत के अनुसार इसके अंतर्गत कुमाऊं गढ़वाल तथा रुहेलखंड का प्राचीन कतूरिया राज प्रदेश भी आता था। नेपाल से तात्पर्य आधुनिक नेपाल राज्य से है। प्राचीन नेपाल गंडक तथा कोसी नदियों के बीच स्थित था। ठीक है, पूर्वी राज्यों विशेष रूप से बंगाल पर अधिकार हो जाने से समुद्रगुप्त को पूर्वी बंगाल के समृद्ध बंदरगाहों का नियंत्रण प्राप्त हो गया था। यहाँ का सुप्रसिद्ध बंदरगाह ताम्रलिप्ति था, जहाँ से मालवाहक जहाज मलय प्रायद्वीप, लंका, चीन तथा पूर्वी द्वीपों को नियमित रूप से जाया करते थे। स्थल मार्गों द्वारा भी यह स्थल बंगाल तथा भारत के अन्य नगरों से जुड़ा हुआ था। अतः कहा जा सकता है कि समुद्रगुप्त के इस भाग पर अधिकार ने गुप्त साम्राज्य की आर्थिक समृद्धि में महत्वपूर्ण स्थान दिया था। ठीक है, प्रत्यंत राज्यों की दूसरी कोटि में नौ गणराज्य हैं जो पंजाब, मालवा, राजस्थान तथा मध्य प्रदेश के विभिन्न भागों में फैले हुए थे। ये समुद्रगुप्त के साम्राज्य की पश्चिमी तथा उत्तर पश्चिमी सीमा पर स्थित थे। इसके नाम इस प्रकार से मिलते हैं।
मालवा, अर्जुनायन, योधेय, मद्रक, आभीर, प्रार्जुन, सनकानिक और काक तथा खरपरिक। ठीक है, इनमें मालव लोग गुप्तों के समय में मंदसौर प्राचीन दशपुर में राज्य करते थे। अर्जुनायनों का राज्य आगरा जयपुर क्षेत्र में था। योद्धेय गणराज्य सतलज नदी के दोनों किनारों की भूमि, जिसे जोहियाबार कहा जाता है, में स्थित था। मद्रक लोग रावी तथा चिनाब नदियों के बीच की भूमि में शासन करते थे। उनकी राजधानी शाकल अर्थात सियालकोट में थी। प्रार्जुन गणराज्य मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर जिले में स्थित था। सनकानिक भिलसा के आसपास शासन करते थे। यहाँ से 20 मील उत्तर में स्थित काकपुर नामक स्थान में काक गणराज्य था, काक गणराज्य था तथा खरपरिक लोग दमोह है मध्य प्रदेश के शासक थे। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने समुद्रगुप्त की जो विजय तथा उसके द्वारा जो उसके द्वारा किए गए युद्ध तथा विजय हैं, इनके बारे में हमने जानकारी प्राप्त की। आगे की हम आपको इसी प्रकार से इंफॉर्मेशन देते रहेंगे, तो बने रहें यूट्यूब चैनल IndiaOldDays पे।